बागलपूर की यात्रा है हम लोगों की और मेरे साथ स्वास्त विभाग के वरिय पदादिकारी गणाए हैं अभी हम लोग स्ट्रेट वे मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल जा रहे हैं वहां की व्यवस्ता देखेंगे जिला पदादिकारी भागलपूर से कल विस्तृत है और मैं आप लोगों के माध्यम से लोगों से एक ही अपील कर रहा हूं कि जो कोविड एप्रोप्रेट बिहेवियर है मतलब मास्क का सब लोग अनिवार रूप से उपयोग करें थोड़ी दूरी बना कर आपस में लोगों को रखनी चाहिए सोशल डिस्टेंसिंग फिजिकल डिस्टेंसिंग और नियमित रूप से हाथ को धोना चाहिए सेनिटाइजर का उपयोग जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे पटना के बाद भागलपूर जिले में जो केसेज मिल रहे हैं वो टॉप थ्री में आते हैं और जिला प्रसाशन के द्वारा बहुत बहतरीन ढंग से कंटेन्मेंट जोन बनाया गया है टेस्टिंग भी बहुत बढ़िया हो रहा है इस जिले में तो आज हम लोग विजिट आये हैं ये देखने के लिए कि और कोई इन्हें सहयोग की आविशक्ता तो नहीं है और विशेश लूप से मैं मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल पिछली बार भी मैं गया था आज भी जाकर वहां के मरीजों से भी मैं इंटरेक्ट करूँगा जानना चाहूंगा कि उन्हें किसी तरह की कोई परिशानी तो नहीं हो रही है आप लोगों की भूमिका बहुत एहम रही है मैं पुना आपके माद्यम से यहां के लोगों से बिहार के लोगों से अपील कर रहा हूँ किसी को डरने की जरूरत नहीं है लेकिन निश्चित रूप से सब को सजग रहना चाहिए और मास्क तो एक दम यह बहुत बड़ा हतियार है दो ही हतियार इस लड़ाई में है एक है टेस्टिंग करकर लोगों को चिन्हित करकर इलाज और दूसरा है टीका करण टीका करण के शित्र में भी जिला प्रसाशन के दौरा बहुत बढ़िया काम किया जा रहा है उसमें इनको और क्या सहयोग चाहिए आज हम लोग समिक्षा में उसको भी देख लेंगे तो बस इतना ही है धन्यवाद